हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आप सभी का हमारी एक न्यू वीडियो में तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ अपना न्यू गोप्रो हीरो 11 माइक यह मेरा हेलमेट है और यह सेट अप मेरा पहले से है जो कि मैं इस पर फोन माउंट करता था है मैं आपको अन्बोक्स करके दिखाओंगा फिरो 11 ब्लैक तो चलिए अन्बोक्सिंग करते हैं इसके सब्सक्राइब पर तुब करे द करेंत काकर the box को साइड भर τपे देंट की देखए Q11 Black और यह बॉकश है काफी प्रेमियम क्वाल्टी करें के इसको अनबॉक्स करते हैंdensi का इसको अनबॉक्स करते हिस्वे मिली यह मैं यह सब आप है कि सो भुप से पहले इसके साथ मिले हुआ है दो बैटरी मिली हुए इसके साथ जो की एक्स्टा पावर बैटरी है यह गोप्रो दी आ में ना है खपनी है स्ट्राइब करते हैं दो बैटरी हैं यहां पर यह कुछ वाउंट है स्टरेप माउंट है और यह हेड मााउंट है जो कि ऐसे हेड़ पर फिट हो जाता है ऐसे यहां पर कैमरा लगागे आप यह डर कर सकते ह ID को भी उसक्रेंके बादे कeed आध में on करते हैं और अपने helmet पर mount करके आपको दिखाते हैं यह कैसे mount होता है सबसे पहले इसको यहां से open होगा अलका से slide करके इसको ऐसे यह open हो जाता है so friends यह है इसकी clip जिससे आप phone की chip बगारा या SIM डालते हैं यह वो slot opener है तो इससे मैं इसमें चिप निकाल के दिखाता हूँ आपको कि इसमें चिप निकल आई है और यह 256GB की चिप है 256GB की चिप जो कि इसमें मैं डाल के on करके दिखाता हूँ आपको इसको इसमें डालके इसको अलके से प्रेस करेंगे तो इसमें इंसर्ट हो जाएगी और इसमें लगाते हैं गोप्रो की बैटरी इस साइड इदर यह स्लोट में रखे हैं इसमें यह अटैच जाएगे इसमें बैटरी इंसर्ट हो चुकी है इसको बंद करते हैं कि यह बंद हो चुका है कि पावर बटन दिए गोई है इसको इदर से ओन करते हैं कि अगरे इस देख सकते हैं यह अलो चुका है अब यह बैक में लिख रहा होगा तो यह तो हो गया गोप्रो इसको भी आफ करते हैं कि यह गोप्रो मेंने आफ कर दिया इसको साइड में करते हैं अब आपको दिखाते हैं अपना हेलमेट जो कि है स्टड्स का है और यह काफी नॉर्मल्मेट है जो लोग डेली यूज़ करते हैं एफ़र्डेवल प्राइस में और यह इसके पीछे रिडियम ग्लास लगा हुआ है जो कि राइट लिप लाइट रिफलेक्ट करता है नाइट के टाइम और काफी लाइट वेड़ है है अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि इसमें अपना मैं गोप्रो कैसे मांट गवना तो यह स्ट्रैप है यह मैंने अमजोन से ओर्ड़ करके मनाया है इसको मैं इसमें अटाइच करके दिखाता हूँ कि इसकी स्ट्रैप्स इसमें अटाइच वियाती है तो अभी अब देख सकते हैं मैंने इस्ट्रैप्स में यह फास्त लिया है अब इस्ट्रैप्स अब इसको टाइट कर दूगा अब इसको टाइट कर दूगा अब इसको टाइट कर दूगा तो अभी आप देख सकते हैं यह बिल्कुल हिल नहीं रहा है एकदम टाइटली अटाइच हो चुका है अब इसको अभी इससे और लेता है तो यह एकदम आप देख सकते हैं टाइटली अटाइच हो चुका है अब इसमें हम नहाएंगे अपनो गोप्रो जो कि है यहाँ पर अभी गोप्रो का मैं में भी क्लेस नहीं मगा आया है वो मैं केस भी जल्दी एक दो दिन में मगा लोगा तब तक मैं ऐसे ही व्यूड़ी इसके यह गोप्रो के नीचे इदर यह दो स्लोट दे रखे हैं तो ओपिन कर दिया ओपिन करने बाद यह इसमें ऐसे पेटेज करेंगे एसमे इसमे पेटे पेटेज में औरीज स्कुर्ण दे रखेड़िए ऑगें नहीं कर दो स्कुर्ण में केड़ mystर्ण कर दो दो स्कुर्ण में प्तघश कर दो स्कुर्ण और अभी आप यह जैख सकते हैं यह गोप्रो इसके साथ अटैच हो चुका है अभी मैं इसको अन करके दिखाता हूँ आपको अभी यह अन हो चुका है अब यह कुछ ऐसा दिख रहा है अब यह कुछ ऐसा दिख रहा है रिकॉर्डिंग करेंगे ऐसा हो जाएगा यह रिकॉर्डिंग होने लगी है रेड लाइट जल लेए तो जलिए इसको बंद कर देखता है इसको आफ कर देखते है इसको आफ कर दिखते है इसको आफ ने देख लिए हमारा गोप्रो का सेट अप जो की और यहां पर मेरे पास माइक है जो की मैं आगे जब मोटो फ्लोग करूगा तो इसमें मैं यूज करूगा यह माइक काफी यूस्फुल होगा इसमें यह माइक काफी यूस्फुल होगा जो की हेलमेट के अंदर से फिट हो जाएगा और फिर इसमें अभी दो चीज और मगानी है उलांजी का केस और एक एड़प्टर मगाना है जिससे मैं अपनी ओडियो को गोप्रो की वीडियो में एड़ कर पाऊंगा यह डाल पाऊंगा से अभी सूट करोगा अभी मैं सूट कर रहा हूं आइफोन 13 से जो कि अभी मैं सूट कर रहा हूं आइफोन 13 से अब मैं वोप्रो से सूट करने वाला हूं तो यह ओन है इस टाइम अभी इस फोटो मोड पे आगा इसको वीडियो मोड पे करते हैं एक वीडियो मोट पे आ चुका है अब मैं इससे सूट करूगा अभी अपने वो प्रो से तो फ्रेंड्स अभी आप लोग जो वीडियो देख रहे हैं यह गोप्रो से सूट हो रही है और अभी जो वीडियो में सूट कर रहा था वो कर रहा था आईफोन से यह आईफोन 13 तो इसका कलर देखिए काफी अच्छा है मटेलिक ग्रीन कलर है यह काफी बढ़े कलर है तो गोप्रो और आइफोन की जो कंपेरिजन में गोप्रो ही ज्यादा अच्छी क्वाल्टी देता है आज के लिए इतना ही I hope आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दिये चैनल को सब्सक्राइब कर दिये तब तक के लिए अभी फिलाल वीडियो यही रहा है नेक्स्ट वीडियो आपको मिलेगा मोटो व्लॉग पे जो कि मैं इसी सेट अप पे करोगा आई होब आडियो की थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है बट आने वाले तीन चार दिनों में वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी तब मोटो व्लॉग और अच्छे मिलेंगा अब तक के लिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में